जैसे कि हम सबको पता है कि Transformer का आउटपुट AC पावर में होता है, तो उस AC पावर को DC पावर में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं PN-junction diode का। तो उस PN-junction diode को बनाने के लिए हम लोग बहुत सारे प्रोसेस यूज़ करते हैं, बहुत सारा टाइप्स होता है, उसको Rectifier के द्वारा AC से DC में कन्वर्ट करते हैं, जो कि वह एक diode होता है। और मैं आज की इस वीडियो में आप लोगों को एक experiment का वीडियो है, या experiment के बारे में आप लोगों को बताऊंगा, experiment करके दिखाऊंगा। ये जो LED है यह भी एक diode होता है, ये आप लोगों को शायद पता होगा, LED भी एक प्रकार का diode है। तो हम लोग चेक करके यह देखेंगे कि यह जो है Rectifier के जैसा यह हमारा LED काम करेगा या नहीं, क्या LED AC को DC में कन्वर्ट कर पाता है या नहीं। दोस्तों ये एक केवल experiment video है, केवल यह experiment करके हम लोग आज की इस वीडियो में देखेंगे। चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या करना है, ये मेरा Transformer है, इस Transformer का आउटपुट हम लोग मेजर कर लेंगे और फिर इसको मैं Half wave Rectifier को वायरिंग, Half wave Rectifier में वायरिंग करके इसका आउटपुट DC हम लोग मेजर करके देखेंगे कि क्या इसमें DC आउटपुट आता है या फिर नहीं आता है। और इसको हम लोग यूज़ करके देखेंगे, इसमें load दे करके देखेंगे यह काम करता है या फिर नहीं। मुझे लगता है मैंने अभी experiment किया था, यहाँ पे ये LED मैं load दे करके देखा था, ये LED ख़राब हो गई थी। तो यहाँ पे देखिए मैं इसको चेक करके देखता हूँ। यहाँ पे मैं इस Transformer में सप्लाई दे दिया हूँ और इस Transformer के सप्लाई को मैं मेज़र कर लेता हूँ क्या है कितना है। ओके, तो देखिए यहाँ पे मैं इसको AC सप्लाई में रखता हूँ Multimeter को, और इसको इधर मैं कर देता हूँ और देख लेंगे आप आप भी। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, इसका जो आउटपुट वोल्टेज है वो कुछ इतना है, थर्टीन पॉइंट विदाउट load का है ये, ओके, थर्टीन पॉइंट फोर है। और जैसे ही <clears throat> मैं इस LED को मैं यहाँ पे सोल्डिंग कर देता हूँ सीरीज में, जो कि Half wave Rectifier बनाने के लिए क्या करना होता है, आ, लाइट को एक diode को हमें एक ही diode को जोड़ना होता है। एक diode को हमें जोड़ देंगे इस wire में, AC वाले wire में यहाँ पे सोल्डिंग कर देंगे और दूसरा wire नेगेटिव हो जाएगा, ये wire आउटपुट मेरा पॉजिटिव हो जाएगा। Half wave Rectifier का भी मैं वीडियो बनाया हूँ, अगर आपको नहीं पता तो आप वहाँ पर जा कर के भी, या तो फिर आप आई बटन क्लिक करके भी देख सकते हैं। इसमें पॉजिटिव और नेगेटिव होता है LED में, तो मैं नेगेटिव साइड को उस साइड जोड़ता हूँ और पॉजिटिव साइड को इस साइड जोड़ता हूँ। तो यहाँ पे मैं इसको इस तरह से सोल्डिंग कर देता हूँ। और फिर और फिर देखिए फ्रेंड, जिस तरह से diode होता है, diode के पॉजिटिव को इस साइड जोड़ा जाता है, तो मैं इसके पॉजिटिव को भी उस साइड ही जोड़ता हूँ। ओके, तो इधर ही जोड़ता हूँ मैं। जिस तरह diode को जोड़ा जाता है उसी तरह इसको भी मैं जोड़ता हूँ। जस्ट मैं इसका अपोजिट जोड़ दिया था, तो मैं उसको भी उसी तरह से सोल्डिंग कर लेता हूँ। उसके बाद से फिर मैं अब आप लोगों को चेक करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे ये LED का नेगेटिव हो गया, ये हो गया हमारा आउटपुट, DC का आउटपुट का ये पॉजिटिव wire हो जाएगा और ये नेगेटिव wire हो जाएगा। और चलिए अब हम लोग इसमें मेजर करके देखते हैं क्या इसमें AC का अभी भी देता है आउटपुट या फिर नहीं देता है। देखिए डिजिटल Multimeter पे आप, मैंने AC में ही रखा हूँ मैं, देखिए यहाँ पे ये जो कुछ भी नहीं शो कर रहा है। अब मैं जस्ट इसको चेंज करके दिखाता हूँ, इसमें DC आउटपुट बताएगा या फिर नहीं। दोस्तों 20 वोल्ट से कम था DC में, तो देखिए मैं DC में रख लिया हूँ और फिर देखिए इसको मैं जस्ट चेक करके दिखाता हूँ। देखिए DC में Half wave Rectifier है फ्रेंड्स, तो हाफ वेव में क्या होगा कि 12 वोल्ट अगर आपका AC में है तो DC में हो जाएगा उसका आधा। तो जैसे कि देखिए 5 पॉइंट इतना बता रहा है, मतलब कि DC में यह कन्वर्ट हो चुका है। देखिए मैंने पोलैरिटी को चेंज किया हूँ, मैं पॉजिटिव wire को नेगेटिव के साथ लगाया हूँ, तो DC के नेगेटिव के साथ लगाया हूँ तो वहाँ पे नेगेटिव साइन शो कर रहा है। मतलब कि ये जो LED है या LED भी आ, हमारा Rectifier के जैसा वर्क कर रहा है फ्रेंड्स। LED को भी हम लोग Rectifier बना सकते हैं। अब चलिए हम लोग इसमें load दे करके देखते हैं कि क्या load देने के बावजूद भी यह काम करेगा या तो फिर ये जो हमारा LED है ये ख़राब हो जाएगा। तो मैं एक LED को जला करके ही देख लेता हूँ। यहाँ से आउटपुट मेरा पॉजिटिव आएगा और इधर से नेगेटिव। तो देखिए यहाँ पे मैं जला के देखता हूँ तो देखिए ये LED अभी थोड़ी सी ग्लो की थी, ओके। तो मैं देखता हूँ शायद ये fuse हो गया, शायद ये fuse हो गया। तो फ्रेंड्स मुझे लगता है कि ये जो पाँच वोल्ट का था तो उसके कारण से या तो फिर किसी के कारण से ये जो LED है वो fuse हो गई। तो I hope कि ये video experiment video आप लोगों को पसंद आया होगा, और पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लें। फ्रेंड्स ऐसा ही experiment के वीडियो और भी मज़ेदार वीडियोज़ मैं बनाता रहता हूँ इलेक्ट्रॉनिक्स और इलेक्ट्रिकल का, तो अगर आपको और भी वीडियोज़ देखना है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें इस चैनल को। Thank you, thanks for watching this video till end.